स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel education point पर। फ्रेंड्स, आज हम करेंगे क्लास ट्वेल्व की हिंदी ऐच्छिक की जो हिंदी है, hindi elective की जो पोएम है, जो पद है विद्यापति के पद, वो करेंगे। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए इसे स्टार्ट करते हैं। सखी हे की पूछसी अनुभव मोए, से से ही पीरति अनुराग बखाने तिल तिल न्यूनतन होए। जन्म अबधि हम रूप निहारल नयन न तृप्ति भेल। सेहु मधुर बोल सर्व नहीं सुनल श्रुति पथ परस न गेल। कत मधु जामिनी रभस गमाओली न बूझल कैसन केली। लाख लाख जुग हिय हिय राखल तैयो हिय जरनी न गेल। कत बिद गद तन रस अनुमोदय अनुभव काहो न पेख। विद्यापति के प्राण जुड़ाइते लाखे न मिलल एक। अब हम इसके प्रसंग में लिखेंगे कि जो उपरोक्त जो पद हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है ये इसके रचयिता विद्यापति हैं। आदिकाल के प्रसिद्ध जो कवि थे वो थे विद्यापति। तो आप इसको मेंशन कर सकते हैं कि आदिकाल के कवि विद्यापति हैं। तो आदिकाल के प्रसिद्ध कवि विद्यापति ने ये प्रस्तुत पद लिखा है और इसे पदा इसे विद्यापति के पदावली से लिया गया है। इसमें जो विद्यापति हैं वह राधा, जो राधा, इसमें जो नायिका है जब उसकी शक, जब उसकी सखियां उसे पूछती है कि प्रेम क्या होता है हमें भी बताओ उन्हें, तो जो राधा है वो प्रेम के बारे में किस प्रकार से बताती है, चलिए देखते हैं। अब इसकी व्याख्या देखिए। सखी हे की पूछसी अनुभव मोए, हे सखी तुम मुझसे क्या पूछती हो मेरे प्रेम अनुभव के बारे में। की पूछी मतलब क्या पूछती हो, मोए मतलब होता है मेरा। तो राधा रानी कहती है जब उसकी सखी पूछती है उनसे तो वो कहती है हे सखी तुम मुझसे मेरा प्रेम अनुभव क्या पूछती हो जिसे मैं बयां कर नहीं सकती, जिसे मैं नहीं बता सकती कि प्रेम अनुभव क्या होता है। इसका मतलब यह है कि जो राधा रानी है वो कहती है कि मैं जो प्रेम अनुभव है उसके बारे में तुम्हें क्या बताऊं। सेही पीरति अनुराग बखानिए तिल तिल न्यूनतन होए। यहाँ पर सेही का मतलब है यहाँ पर वही, पीरिति मतलब है यहाँ पर प्रीति, बखानिए, बखानिए मतलब है यहाँ पर वर्णन करने, वर्णन करना, तिल तिल मतलब है क्षण क्षण, नूतन मतलब नया, सिही पीरिति अनुराग बखानिए तिल तिल न्यूनतन होए। अब जो राधा रानी है, जो नायिका है, वो कहती है कि हे सखी, तुम मुझसे प्रेम अनुभव के बारे में पूछती हो तो मैं तुम्हें क्या बताऊं। जो जो ये प्रेम अनुभव होता है, ये प्रेम अनुराग है जो हमेशा बदलता रहता है, क्षण क्षण में बदलता रहता है, नया रूप धारण करता रहता है। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर जो प्रेम है उसकी व्याख्या की क्या की गई है, उसकी व्याख्या की गई है कि जो प्रेम है वो स्थिर नहीं है, वो हर क्षण बदलता रहता है, वो तिल तिल न्यूनतन होए, हर क्षण बदलता रहता है, जिसे कि बताया नहीं जा सकता है कि उस वो जो प्रेम है वो हर क्षण हर क्षण नया रूप धारण करता है। जन्म अवधि हम रूप निहारल नैन न तृप्ति हो बेल। जन्म अवधि मतलब जन्म, जीवन भर, हम रूप निहारल, निहार मतलब निहारना या फिर देखना, नयन मतलब नेत्र, तिरपित, तिरपित मतलब है यहाँ पर तृप्त या फिर तृप्ति, और बेल मतलब हुए। तो आपको अगर शब्दों के मतलब आते होंगे तो आप अच्छे से कर पाएंगे। जन्म अवधि हम रूप निहारल नयन तिरपित बेल। अब जो राधा है, जो नायिका है, वो कहती है कि मैंने तो उनको, किनको, श्री कृष्ण भगवान को, मैंने तो कृष्ण को, नायक को जीवन भर, जब तक वो मेरे पास थे, जीवन भर मैंने उनको देखती देखती रही हूं, मैं उन्हें निहारती रही हूँ। फिर भी क्या हाल है मेरा, फिर भी ये हाल है कि जो मेरे नेत्र हैं उनसे तृप्त नहीं हो पाए हैं, कि मेरे नेत्र हैं वो अभी भी क्या चाहते हैं कि उन्हें देखना चाहते हैं अपनी नजरों के सामने। तो जो मेरे नेत्र अभी उनसे तृप्त नहीं हो पाए हैं, वो थके नहीं है उन्हें, उन्हें निहारते हुए, वो अभी भी उन्हें देखना चाहते हैं। सेहो मधुर बोल श्रवणिहि सुनल श्रुति पथ परस न गेल। सेहो मतलब वही, मधुर बोल मतलब मीठे बोल, मीठी वाणी, सर्व नहीं मतलब है यहाँ पर कानों से, सुनल मतलब सुनता है या फिर सुनना या फिर सुना, श्रुति मतलब है श्रुति पथ, श्रुति पथ, पथ मतलब क्या होता है, रास्ता होता है, श्रुति मतलब कानों तक जाने का रास्ता, तो श्रुति पथ क्या होगा, कानों का रास्ता। परस मतलब स्पर्श, सेहु मधुर बोल सर्व नहीं सुनल श्रुति पथ परस न गेल। नायिका कहती है कि यहाँ तक कि मैंने उन्हें अपने कानों से, उनकी जो मधुर वाणी है, उनकी जो मधुर बोल है, वचन है, उन्हें हमेशा सुनते रहे, उन्हें हमेशा सुनते रही हूँ अपने कानों से, अपने कानों के पथ से, अपने कानों से सुनती रही हूँ, परंतु फिर भी ऐसा लगता है कि मैंने आज तक उन्हें सुना ही नहीं है, उनकी वाणी सुनी ही नहीं है। तो इसका मतलब यहाँ पर इन दो लाइनों में बता रखा है, इसका तात्पर्य यह है कि वह वो हर समय हर क्षण अपना रूप बदलता रहता है, न्यूनतम होता रहता है, नया होता रहता है। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि प्रेम जो है वो न्यूनतम होता है, उनकी कौन सी दो लाइनों से, कौन सी जो लाइन है उनसे पता चलता है, कौन सी पंक्तियों से पता चलता है, तो वो ये दो हैं। परस न गे कत मधु, इसका मतलब है कि रूप और वाणी की जो चीर नवीनता है, जो बदलता रहता है, उससे जो राध, जो प्रेमिका है वो अभी तक तृप्त नहीं हो पाई है, तो प्रेम बदलता रहता है। कत मधु जामिनी रभस गमाओली न भूजल कैसन केली। कत, कत मतलब है कितनी, मधु जामिनी, मधु जामिनी मतलब है वसंत की कितनी सुहावनी रातें, वसंत की सुहावनी रातें। रभस मतलब है यहाँ पर काम क्रीड़ा, काम क्रीड़ा। गमा ओली मतलब है यहाँ पर गवाई या फिर व्यतीत की। भूजल मतलब जान सकी। कैसन मतलब है कैसी। केली मतलब रति क्रीड़ा। तो देखिए, कत मधु जामनी रभस गमाओली न भूजल कैसन केली। अब जो राधा रानी है, जो नायिका है, वो कहती है कि कितनी मधुर, कितनी ही जो सुहावनी रातें हैं मैंने नायक के साथ व्यतीत की हैं, बिताई हैं, परंतु कितनी ही जो प्रेम क्रीड़ाएं हैं उन रातों मैंने उनके साथ की है, नायक के साथ की हैं, परंतु अब तक भी मैं यह नहीं जान सकी हूँ कि जो रति क्रीड़ा है वो क्या होती है। कत मधु जामिनी रभस गमाओली न बूझल कैसन केली। लाख लाख जुग ही ये जरनी न गेल। लाख लाख लाख, अब इसमें देखिए, इसमें ही मतलब है यहाँ पर हृदय, राखल मतलब रखा, तैयो, तैयो मतलब है यहाँ पर तो भी, जर्नी मतलब जलना या फिर तृप्त होना, जर्नी न गेल मतलब तृप्त ना होना। लाख लाख जुग हिये हिये राखल तैयो हिये जरनी न गेल। इसका मतलब है लाख लाख जुग हिये हिये राखल तैयो हिये जरनी न गेल। इसमें नायिका कहती है कि मैंने लाखों वर्षों तक, चीर काल तक, मतलब कि युगों युगों तक मैंने क्या किया, अपने हृदय को उनके हृदय से लगाए रखा, अपने हृदय को उनके हृदय से लगाए रखा, परंतु फिर भी जो मेरा हृदय है अभी भी उनके स्पर्श से तृप्त नहीं हुआ है, अभी भी मिलन की आस है। तैयो हिय जरनी न गेल, जरनी मतलब जलना, तभी भी जो मेरा हृदय है वो अभी भी जल रहा है उनकी, उनसे मिलन की प्यास में, अभी भी वो शांत नहीं हुआ है। तो यहाँ पर जलने का मतलब यही है कि अभी भी जो हृदय वो चाहता है उन्हें, उनकी प्यास है उनके हृदय से लगने की। कत बिदगद जन रस अनुमोदय अनुभव काहो न पेख। तो यहाँ पर कत मतलब कितने, बिदगद मतलब है यहाँ पर दुखी या फिर परेशान रहना, और अनुमोदय, रस अनुमोदय का मतलब है रस का उपभोग करते हैं, रस अनुमोदय मतलब रस का उपभोग करना, रस का उपभोग करना। पेख मतलब देखना। तो जो अब नायिका वो कहती है कि मैं ही नहीं ऐसी हूं कि मेरे साथ ये ऐसा अलग से हो रहा है, ऐसा नहीं है, ये तो मैं कितने ही ऐसे हैं जो अभी अभी भी दुखी हैं अपने प्रिय से मिलने के लिए। जो विद्यापति वो भी कहते हैं कि मैंने जो अनुभव किया है कि जो जितने भी होते हैं वो सारे के सारे दुखी रहते हैं रस का उपभोग करने के लिए, उनसे मिलने के लिए, उन्हें एक बार देखने के लिए। विद्यापति कहे प्राण, कहे प्राण जुड़ाए लाखे न मिलल एक। विद्यापति कहते हैं, विद्यापति कहे मतलब कहना, विद्यापति कहते हैं कितने ही जो हैं वो जुड़ाईते मतलब जुड़ाने के लिए, लाखे न मिलल एक, मिलल मतलब मिला। विद्यापति कहते हैं लाखों में भी कोई भी एक ऐसा नहीं मिला जिसका जो मन है वो प्रेम को, जिसका जो मन है वो प्रेम में पूर्ण रूप से तृप्त हो गया है, उसे अब और प्रे, और प्रेम की और रस उपभोग की लालसा नहीं है। उसका जो मन है ऐसा कोई भी नहीं मिला है जिसका मन प्रेम से तृप्त हो चुका है, उसे और प्रेम नहीं चाहिए, ऐसा कोई भी नहीं है, कोई भी नहीं मिला। विद्यापति के प्राण जुड़ाइते लाखे न मिलल एक, कोई भी नहीं मिला ऐसा, कोई एक भी नहीं मिला ऐसा। तो इसका कारण क्या है? इसका कारण यह है कि जो प्रेम है उसमें पूर्ण रूप से तृप्त, तृप्ति हासिल नहीं की जा सकती है।
प्रेम सदा न्यूनतम बना रहता है, उससे जो प्रेम है वो अपना रूप बदलता रहता है, न्यूनतम बना रहता है, जिससे कि प्रेम जो है उससे कोई भी बोर नहीं होता, परेशान नहीं होता, उसे तृप्त नहीं हो पाता है। प्रेम अपना रूप नया नया बदलता रहता है, इसलिए उसका सही वर्णन करना संभव नहीं है। अब इसका विशेष देखिए, इसके विशेष में हम लिखेंगे कि जो उपरोक्त पद हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है, इसमें जो इसमें बताया गया है कि जो प्रेम है वो क्षण प्रति क्षण क्या होता है, न्यूनतम होता जाता है। तो पहला ये हो जाएगा। दूसरा होगा कि इसमें जो काव्य भाषा है उसमें माधुर्य गुण जो है उसका समावेश किया गया, माधुर्य गुण का, माधुर्य गुण का समावेश किया गया। इसका मतलब होता है माधुर्य गुण मतलब कि इसे पढ़कर माधुर्य माधुर्य प्राप्त होता है। अगला हम लिखेंगे कि इसमें जो अलंकार है लाख लाख में क्या है, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार, क्योंकि जो एक शब्द की आवर्ती एक से ज्यादा बार होती है वहां पर क्या होता है, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार आता है, तो यहाँ पर आएगा। अब देखिए ये ये में भी क्या है, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। अनुप्रास अलंकार देखिए, निहारल नयन, निहारल नयन में भी यहाँ पर नय है और यहाँ पर भी नय है। जब एक शब्द में जो पहला अक्षर है वो दूसरे शब्द के अक्षर से मेल खाता है वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है, तो यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। और इसमें जो भाषा है वो है मैथिली भाषा। इसी के साथ जो वीडियो पर पोस्ट करनी होगी, अगर आपको अच्छा समझ में आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कैसी लगी। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर सकते हैं। Thank you.